Madhya Pradesh के राज्यपाल लालजी टंडन का लखनऊ के मेदांता अस्पताल में निधन हो गया। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बारह अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को पैदा हुए लालजी टंडन बारह साल की उम्र में आर एस एस से जुड़े और वार्ड पार्षद से लेकर गवर्नर के पद तक पहुंचे। साल दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में बी जे पी ने टंडन को लखनऊ लोकसभा सीट से उम्मीदवार बनाया था। इससे पहले तक लखनऊ से पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी सांसद चुने जाते थे। बी जे पी के कद्दावर नेताओं में शामिल टंडन वर्ष उन्नीस सौ साठ में पहली बार पार्षद चुने गए थे। दो बार पार्षद रहने के बाद उन्नीस सौ अठहत्तर में वो पहली बार विधान परिषद के लिए चुने गए। उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ छियानवे के बीच वो दो बार विधान परिषद के सदस्य रहे। फिर उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार वो उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए। तीन बार विधायक रहने के बाद उन्होंने दो हज़ार नौ में पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ा और जीते। वो पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़े थे और चालीस हजार से ज्यादा वोटों से जीत हासिल कर वाजपेयी की विरासत को बरकरार रखा था। लालजी टंडन उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में कल्याण सिंह के नेतृत्व वाली सरकार में मंत्री बने। वो यू पी में बी जे पी और बी एस पी के गठबंधन वाली सरकार में नगर विकास मंत्री थे। विधानसभा में वो विपक्ष के नेता भी रहे। तेईस अगस्त दो हज़ार अठारह को उन्हें पहली बार बिहार का राज्यपाल बनाया गया था। उनतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को वो एम पी के राज्यपाल बने थे। लालजी टंडन अपने शुभ चिंतकों के बीच बाबूजी के नाम से जाने जाया करते थे। यहाँ तक कि विपक्ष में भी लालजी टंडन के शुभचिंतक थे। लालजी टंडन बसपा सुप्रीमो Mayawati के राखी भाई थे। बताया जाता है कि उन्नीस सौ पचानवे में हुए गेस्ट हाउस कांड में Mayawati की जान बचाने में लालजी टंडन की बड़ी भूमिका थी, जिसके बाद से Mayawati लालजी टंडन को अपना भाई मानने लगी थी और हर रक्षाबंधन वो उन्हें राखी भी बांधती थी। Mayawati और लालजी टंडन का बहन भाई का रिश्ता काफी चर्चा में रहा था। उस समय लालजी टंडन उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री भी हुआ करते थे। उसी दौरान Mayawati उन्हें राखी बांधती थी। लेकिन जब दो हज़ार तीन में बी जे पी और बसपा का गठबंधन टूटा तो Mayawati ने लालजी टंडन को राखी बांधना छोड़ दिया।